दूत परिवार के आराध्य श्रीट जुगल बिहारी का 35 पाटोत्सव बड़े ही धोम धाम से मुंबई के गिरगाउं चोपाटी के ठककर हॉल में मनाया गया इस औसर पर पूरा धूत परिवार उपस्तित रहकर अत्यन्थी भक्ती भाव से श्री जुगल बिहारी जी की मान मनुहर की श्री अजय धूत ने बताया कि यह पाटोत्तो प्रतिवर्ष किया जाता है और पूरा वाता वरण कृष्ण और राधा मैं हो जाता है परिवार के लोगों ने भजन, गीत, नृत्य और शाहरी कविताओं से जुगल बिहारी की पूजा अर्चना की उत्सों में कई मुंबई के सनमानित लोग उपस्तिते तो आईए सुनते हैं इस मौके पर श्री अजय धूत ने क्या कुछ कहा ये आपको सुनाते हैं उनकी राधा मेरी भावी है उनको आज 35 वरस पूरे हो गए 35 वर्ष पूर उनकी शादी हुई थी पूरा मरीन ड्राइब ब्लॉक हो गया था और ऐसी अद्वुत शादी अभी हुई नहीं तो उनकी का उनकी वर्ष गाट वेडिंग एन्वरसरी हम हर साल ऐसे ही 11 फरवरी उनकी तारीके आगे पीछे मनाते हैं पैंद साल से मनाते हा रहे हैं मेरी माने और रखुझी ने यह प्रठा चालू की उसी को हम आगे बढ़ा रहे हैं और उनका लाल लड़ाते में जन시면रा कईता कोई भी जिए जन्म हो या एन्वरसरी हो उसी को पाचुच सब्सक्राव हो उसी को पाट्न केते हैं और वहीम यह सब सिखाया कराया सब शुरू माने किया हम तो उनकी परंपरा आगे बढ़ा रहे हैं हमारे में जो संसकार और हमारे में जो कुछ है उनी ने डाला है उनी ने पन पाया है तो हमारी कोई विसायत नहीं है एक मेरा भाई जुगल बिहारी उसकी कृपा और मेरे माँ बाबु जी के विश्वास से ही ये काम आगे बढ़ रहा है पूजा पार्ट का महत्व से ज़्यादा उसको अपना बनाना महत्व है पूजा पाट तो देख रेका की चीज है उसको मनाएं उसको अपना बनाएं उसकी सेवा करें उसमें बहाता है ये संसकार का है और कुछ भाग अपने कर्म का है पहले जो परवरिश और संसकार के बीज बोए जाते हैं उसी पे फसल उकती है और मैं समस्ता हूं कि हर माबाप को हर माता पिता को अपने बच्चों को दोश नहीं देना चाहिए पहले आप संसकार और परवरिश के समय अनुसार बीज डालिए फसल अपने आप ठीक हुगेगी दोश बच्चों का नहीं है अगर दादी के पास सामगरी है और पोता-पोती में नहीं आ रही है तो वो दोश अपने माबाप का है उनका नहीं है आपने जो मिला है वो नीचे वापस आपको देना है जो भी करो जैसा भी करो उसको अपना बना के करो और उसको अपना बना के रहो अखंड विश्वास रखो वो है रहेगा और तुमारे साथ है बस इतना है उसका नामजब करो भक्ति करो सचसन करो जो करना शिंगार करो उत्सव करो बस उसकी सेवा करो और उसको सुमेरन रहो बस कृपा वो करेगा तुमको तो खाली करना है उसी के लिए आए हो एक कबरिस्तान के आगे लिखा था एक कबरिस्तान के आगे लिखा था ए मुसाफिर तेरी मन्जिल तो यहीं है बस जिन्दगी भीद गई यहां आते आते जाना सभी को है तो अच्छे कर्म करके जाओ तो उसके पास जाओगे वरना तो वे चोरह सिला की उनी में वापस आना है